जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे 14 सितंबर 2022 का मकर राशिफल लेकर के उपस्थित हूँ। मैं आज बतलाऊंगा कि 14 सितंबर 2022 का दिन आप makar rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है, लकी अंक क्या है और लकी रंग क्या है। वीडियो में बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं तेरह चौदह सितंबर 2022 का मकर राशिफल। तो makar rashi वाले भाई बहनों, आज राशि से चंद्रमा की जो स्थिति है वो चतुर्थ भाव में है और चतुर्थ भाव का जो चंद्रमा होता है वो पूर्णतः पॉजिटिव नहीं होता, थोड़ा नेगेटिव होता है। आप ये मानकर चलिए कि 50% की पॉजिटिविटी और, और 50% की नेगेटिविटी आपको देखने को मिलेगी। आज आपको आलस्य और प्रमाद, मतलब कुछ न करने की इच्छा परेशान कर सकती है। आज आपके दिमाग में उलझन और थोड़ी परेशानी रह सकती है, लेकिन इसके बावजूद, इसके बावजूद आपका कोई भी काम खराब नहीं होगा, काम आपका निकल जाएगा, सफल हो जाएगा। आपको क्या करना है कि आपको अगर आज एग्ज़ाम देना है या कोई डील करने जानी है तो अपने आसपास के विद्यार्थियों या अपने आसपास के लोगों के स्वभाव को, दिमाग को समझते हुए अगर आप चलेंगे तो तू तू मैं मैं या तकरार की नौबत नहीं आएगी, मनमुटाव की नौबत नहीं आएगी और आपके काम में बाधा नहीं पड़ेगी। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलतादायक तो रहने वाला है, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत मानसिक उलझन आ सकती है। तो इसके लिए विद्यार्थी क्या करें कि आज सुबह ही शिव जी के मंदिर में जाएं और शिव जी को कपूर द्वारा आरती दिखाएं और वहीं शिव मंदिर में बैठकर 10 मिनट तक ओम नमः शिवाय का जाप करें और ओम नमः शिवाय का जाप करने के बाद वहीं शिव मंदिर में बैठकर 3 बार बजरंग बाण का पाठ करें। और आज के दिन अगर आपका कोई एग्जाम है, कंपटीशन है, तो आपका इस उपाय से बहुत ही शानदार जाने वाला है। ठीक है, राजनीतिज्ञों के लिए आज का दिन बड़ा बढ़िया है। राजनीति में अगर आप कोई पारी खेलना चाहते हैं तो आज का दिन आपको सपोर्ट करेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन के लिए आज का दिन मिला जुला दिख रहा है, मतलब थोड़ी खटपट भी रहेगी, लेकिन थोड़ा सुख भी मिलेगा संबंधों का। आप लोग कहीं बाहर घूमने के लिए जा सकते हैं, किसी खुशनुमा यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। मिला जुला करके इस मामले में दिन ठीक रहने वाला है। लव रिलेशनशिप के मामले में दिन थोड़ा गड़बड़ है। अगर आज आप प्रपोज करना चाहते हैं तो मत कीजिएगा, मामला बिगड़ जाएगा। चंद्रमा के पूरी तरह पॉजिटिव होने का थोड़ा सा इंतजार कीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या परेशान कर सकती है, इसीलिए खान पान पर आज आपको ध्यान देना होगा। साथ ही अपने माता पिता और इसके साथ ही अपने छोटे भाइयों के स्वास्थ्य पर भी आपको ध्यान देना होगा। छोटा भाई किसी स्वास्थ्य की समस्या से परेशान हो सकता है। तो मिला जुला करके आज का दिन ठीक ठाक है। बिजनेस की बात करें तो बिजनेस में भी आज आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत के बाद इनकम अच्छी खासी मिल सकती है। आमदनी आज makar rashi वालों की अच्छी रहेगी, कहीं से आकस्मिक धन प्राप्त हो सकता है, लेकिन इस अच्छी आमदनी के लिए भी आपको आज बढ़िया अच्छी खासी मेहनत करनी होगी, तब जा कर के ये आमदनी आपको ठीक ठाक मिल सकती है। ठीक है, तो आज मिला जुला कर दिन फिफ्टी फिफ्टी रहने वाला है। और मैं आप सभी makar rashi वालों से ये कहूँगा कि आज के दिन आप हनुमान जी की फ़ोटो के समक्ष दीपक जलाएं और बजरंग बाण का कम से कम तीन बार या पाँच बार पाठ करें और प्लस ओम नमः शिवाय का एक सौ आठ बार पाठ करें। विद्यार्थियों के लिए मैंने जो उपाय स्टार्टिंग में बतलाया है वो उपाय उन्हें करना है ताकि आ, आज के दिन उनका कोई पेपर वगैरह हो तो वो बढ़िया से चला जाए। ठीक है, बाकी तो कुंडली में ग्रहों की जैसी स्थिति है उसके ऊपर निगेटिविटी और पॉजिटिविटी डिपेंड करती है। ठीक है मित्रों, तो आज का जो लकी रंग है वो है ग्रे कलर और जो लकी अंक है वो है नंबर तीन। तो आज का राशिफल संपूर्ण हुआ। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा। तो मैं चलता हूं मित्रों, जय शिव शंकर।